तो देखिए कितना अच्छा साइनिंग आया है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, तो यह हमारा कस्टड मेंगो हलू अब बहुत अच्छा हुआ है, और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो इसको हम ग्रेंड करेंगे, तो इसका हम हलू बनाएंगे, जो खाने में बहुत अच्छा लगेगा, और बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, हमारा पांच मिनट में यह हलू तैयार हो जाएगा, तो यहां पर यह जो सक्कर है, अगर आपके पास भूरा है, पीसा ह होगा चीनी है, उसको यूज कर सकते हैं, तो इसको हम ग्रेंड जार में जा रहे हैं, जालने, इसको पीसने जा रहे हैं, उसके आगे का बताती हूँ, तो इहां पर आप देख सकते हैं, यह जो है इसका एग्दम अच्छे से पाउडर बना ली हो, आब इसमें हम एड़ करे गोल बनाने के बाद हम जार में डालके इसको भी एग्दम अच्छे से मिख्या कर लेंगे, तो यह हमारा यह बड़ी चमच से दो चमच है, थोड़ा थोड़ा पानी डालके गोल बनाएंगे इसका, अगर इस तरह से आप बनाएंगे, मैंगो का हल्गो बहुत अच्छा इसको देखे अब जा रहे हैं इसको गरंड करना है तो यह हमारे मैंगो का पेश्ट जो बना हुगा है अब इसको यह कडाही में चाहे पेन में किसी चीज में इसको हम रख लेंगे और अभी हम गैस नहीं जलाएंगे इसको अच्छे से रख के दो तिन बार इसको फेट हमको इस तरह से इसको फेट लेना है कम से कम दो मिलर दो गैस पे रख दी हूँ पकने के लिए और इंहां मेडियम फलें पे रखी हूँ दोस्तों तो इसको हमको एक गम ऐसे चलाना है क्योंकि यह जो हमारा कश्टड पाउडर है यह बहुत तले में चिपकता है इसके अब जरूर इस तरह सकने घर पर राय करके देखिए यह मेंगो कस्टड मैंगो हलुआ कितना मस्त होता है खाने में अएकदम टेश्टी होता है तो इह पर देख सकते हैं यह हमारा है यह देखिए कितना गाढ़ा हो गया है तब इसमें हम इसे स्टेश पर घीर डालेंगे अ दोस्तों हम मेडियम फलेंफे इसको एकदम ऐसे फेटते रहेंगे जब तक यह कढ़ाई ना छोड़ दे तक हमको चलाना है इसको अब देख सकते हैं घी एकदम अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसको हम ऐसे एकदम चलाते रहेंगे यह कढ़ाई में तले में चित्के ना इसको एकदम ऐसे ही जलाएंगे रुकेंगे नहीं जब तक यह कढ़ाई ना छोड़ दे अच्छे से तब तक हम चलाएंगे तो यह हमारा देख एक कृष्टक मेंगो हलूआ कितने अच्छो से तैयार हो गया है अब यह कढ़ाई छोड़ दिया है इसमें और हम थोड़ा सा घीह डालेंगे कि इसमें इısर हम अच्छे से साइनिंग आजए तो इसमें तो अच्छ तो यह जाए तो आप किutना अच्छ साइनिंग आ जाना आ देख़ जोड़ें और बहुत अच्छा लग रहाएए तब इसको हम किसी परिट में काouse और दिकालो में निकाल के इसको रक द कर दी हूं और इस पे अगर आपके पास कोई ड्राइफूट है ड्राइफूट डालना चाहती है तो भी डाल सकती है उपर से तो देखिए हमारा कश्टर्ड मैंगो हलुआ कितना मस्त बना हुआ है इतना अच्छे से साइनिंग आ रहा है देखने बहुत अच्छा लग रहा है तो दोस्तों आप जरूर आम का सीजन चला इस तरह से बना के देखिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि ये हलुआ कैसा बना हुआ है कितना टेस्टी कितना लजीज तो इसको हम आदे घंटे के लिए रख देते हैं ठंडा होने के लिए उसके बास से हम दिखाते हैं तो आप अपने पसंद का कैसे भी काट सकते हैं तो इसको हम कट करके दिखा रहे हैं बहुत अच्छा हुगा है तो इहां पर आप देख सकते हैं इसको मैं पीस में कट कर ली हूँ और देखिए कितना अच्छा से जम गया है अगर इसको और टाइम तक रखेंगे तो ये और मेंगो हलुआ बहुत अच्छा हुआ है और खाने में बहुत अच्छा लगेगा तो आई हो फे वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट चरूर करिएगा और मेरे चैनल पर नए हैंगे तो सब्सक्राइब कर दिजिएगा आज के लिए इतना हिए फिर मुंते हैं इस्ट वीडियो में टाटा बाई भायान के कियें